नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों आज छः नवंबर को जो SSC Phase 8 का एग्जाम हुआ है मेट्रिकुलेशन लेवल का, तो इनके ऑल शिफ्ट यानी first plus second plus third shift में पूछे गए यहाँ पर अपन जीके के सवाल देखने वाले हैं। तो 50 प्लस जीके के सवाल मिले हैं। जो भी सवाल होंगे हमेशा की तरह दावा है शत प्रतिशत रियल और ऑथेंटिक होंगे। तो इस बात पर लाइक करते हुए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। और आज वीडियो थोड़ा डिले आ रहा है, कारण है बहुत कम कैंडिडेट ने आपने सवाल व्हाट्सएप की है। तो आने वाले शिफ्ट में जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम है आपसे रिक्वेस्ट रहेगी आपके शिफ्ट में पूछे गए मेमोरी बेस्ड जो जीके के सवाल है आप व्हाट्सएप जरूर करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर मिल जाएंगे। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले देखने वाले हैं फर्स्ट शिफ्ट के सवाल, उसके बाद सेकंड और थर्ड शिफ्ट के सवाल रहेंगे। इसकी पीडीएफ फाइल आपको ऑल शिफ्ट की टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। तो फर्स्ट शिफ्ट कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी कैंडिडेट हैं एसएससी सीजीएल मेंस लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए स्पेशल मॉक टेस्ट हैं जो अनअकैडमी की एक्सपर्ट टीम के द्वारा तैयार किया गया है। तो ये मॉक टेस्ट होने वाला है सात नवंबर को, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा मॉक टेस्ट है। रात्रि आठ बजे स्टार्ट होगा, दो सौ क्वेश्चन रहेंगे स्पेशल इंग्लिश के और इसका एनालिसिस किया जाएगा, यानी आंसर सहित जो आपको एनालिसिस मिलने वाला है वो आठ नवंबर को पाँच तीस पी एम पर मिल जाएगा रानी सिंह मैम के द्वारा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ज़रूर वहां पर एनरोल कीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा मॉक टेस्ट जो इंग्लिश का है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। जो फर्स्ट शिफ्ट के टोटल चौदह क्वेश्चंस मिले, इसके अतिरिक्त जो भी सवाल है आप व्हाट्सएप या फिर आप कमेंट करके बता सकते हो। कल मैं नेक्स्ट वीडियो में वो सवाल सम्मिलित कर दूंगा। स्पेशल thanks यहाँ पर दो कैंडिडेट ने सवाल सेंड किए हैं, प्रभात सिंह और कुलविंदर सिंह। तो पहला सवाल देखिए, खोला चिल्ली है ये किस राज्य को इसके लिए जीआई टैग मिला है? तो खोला चिल्ली हेतु जो जीआई टैग दिया गया है वो गोवा को दिया गया है। खोला चिल्ली को जो जीआई टैग मिला है वो गोवा की प्रसिद्ध चिल्ली है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। मार्च 2020 में Times of India sport award के द्वारा corporate supporter of the year award किसे दिया गया है? तो रिलायंस फाउंडेशन को यह अवार्ड मिला है, corporate supporter of the year award है जो कि Times of India sport award के द्वारा ये दिया गया है मार्च 2020 में। अगला सवाल देखिए, एयर क्वालिटी इंडेक्स 2019 के अनुसार सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? एयर क्वालिटी इंडेक्स 2019 की बात हो रही है तो इंडिया मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग, रिपोर्ट के अकॉर्डिंग गाजियाबाद है जो कि उत्तर प्रदेश की है। तो 2019 की सबसे प्रदूषित सिटी एयर क्वालिटी इंडेक्स के अकॉर्डिंग, और इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग सबसे क्लीनेस्ट सिटी है वो सताना मध्य प्रदेश में है। भारत की ओवरऑल मैं ग्लोबली रैंक की बात करूं तो भारत की एयर पोल्यूशन में रैंक है पांचवी रैंक है 98 देशों में से, यानी काफ़ी खराब हालत है। वर्ष 2019 में बांग्लादेश विश्व के सर्वाधिक प्रदूषित देशों में पहले स्थान पर था। अगला सवाल देखिए, संजय बारू द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी है, ये सवाल पूछा गया था। तो संजय बारू की जो पुस्तक है the accidental prime minister हो जाएगी, जो पब्लिश हुई थी बीस अप्रैल दो हज़ार चौदह को। नेक्स्ट देखिए, भारत की आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो जब भारत आज़ाद हुआ उस समय ब्रिटेन के वहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? तो वो थे क्लेमेंट एटली थे। कौन थे? क्लेमेंट एटली थे वहाँ के प्रधानमंत्री। नेक्स्ट देखिए, जंगल बुक्स की कहानियाँ किस उद्यान से प्रेरित हैं जहाँ पर जो मोंगली कैरेक्टर हैं? तो जंगल बुक्स मोंगली कैरेक्टर की जो कहानियाँ हैं वो पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो कि मध्य प्रदेश में है तो उससे इंस्पायर हैं। और जंगल बुक्स कहानियाँ हैं ये संग्रह किनका है? तो ये लेखक हैं इन कहानी के जो कहानियाँ हैं संग्रह है कहानियों का रुडयार्ड किपलिंग के द्वारा ये कहानियों का संग्रह लिखित है। वर्तमान केरल में किस पार्टी की सरकार है? देखिए एग्जैक्ट इस टाइप से सवाल नहीं पूछा गया था, कुछ घुमा के पूछा गया था, किसी नेता का शायद नाम दिया गया था वो किस पार्टी से, ऐसा कुछ। तो मैं बात करूं केरल के वर्तमान जो चीफ मिनिस्टर है वो है पिनाराई विजयन, वो किस पार्टी के हैं? तो Communist Party of India Marxist के हैं। तो आप कमेंट करके बता सकते हो जिन भी कैंडिडेट का फाइट सीट पे था किस टाइप से ये एग्जैक्ट सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट सवाल देखिए, कृष्णदेव राय किस वंश के शासक थे? तो कृष्णदेव राय की बात करूं तो ये थे तुलुव राजवंश के शासक थे, जो विजयनगर के शासक थे। इनका शासनकाल है 1509 से लेकर पंद्रह तक। मैं विजयनगर की बात हो रही तो हरिहर और बुक्का जो संस्थापक थे वो किस राजवंश के थे? वो थे संगम राजवंश के। अगला सवाल देखिए, मार्च 2019 तक भूमिगत जल निर्यात में भारत की रैंक क्या है? तो ग्राउंड वाटर जो एक्सपोर्टर की मैं बात करूं तो थर्ड लार्जेस्ट इंडिया है, वो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा ग्राउंड वाटर निर्यातक देश है, तो तीसरी रैंक हो जाएगी। और ये वर्ल्ड वाटर डे पर रैंक बताई गई थी, तो वर्ल्ड वाटर डे है विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। अब की बार जो 2020 में विश्व जल दिवस मनाया गया उसकी थीम क्या है? Water and climate change. पत्रकारिता के लिए प्रथम गौरी लंकेश राष्ट्रीय पुरस्कार किसे मिला है? तो ये सितंबर 2019 में दिया गया है प्रथम गौरी लंकेश राष्ट्रीय पुरस्कार। गौरी लंकेश जो एक प्रसिद्ध पत्रकार थे, 2017 में उनकी हत्या कर दी गई थी, तो उनके समर्पित है उनको ये अवार्ड दिया गया है रवीश कुमार को सितंबर 2019 में, जो कि प्रथम अवार्ड है पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। 22 सितंबर 2019 को ये बेंगलुरु कर्नाटक में आयोजित एक समारोह में एनडीटीवी के मैनेजिंग एडिटर रवीश कुमार को पहला गौरी लंकेश मेमोरियल अवार्ड है वो दिया गया है। एक सवाल आपके पूछा गया था, सुबिमल गोस्वामी जो चुन्नी गोस्वामी हैं जिनका हाल ही में अप्रैल 2020 में निधन हुआ है, वो कब भारतीय राष्ट्रीय टीम के कैप्टन थे? तो उन्होंने रिप्रेजेंट किया था, भारत के लीड किया था कैप्टन के रूप में भारतीय राष्ट्रीय जो फुटबॉल टीम है 1960 के समर ओलंपिक में वो भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान थे। तो ये हो जाएगा आपके 1960 करेक्ट है। बाकी उन्होंने गोल्ड मेडल भी दिलाया है उन्नीस सौ बासठ में एशियन गेम्स में, और रनर अप रही थी भारत की टीम उन्नीस में एएफसी एशियन कप में मोहन बगान क्लब से ये जुड़े हुए थे। मोहन बगान क्लब से कौन जुड़े हुए थे? सुबिमल गोस्वामी, जो कि भारतीय टीम के पूर्व भारतीय टीम फुटबॉल टीम के कप्तान। कौन सा मंदिर तमिलनाडु में नहीं है? तो ऑप्शन पर आधारित है। प्रमुख तमिलनाडु के मंदिर हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मीनाक्षी अमन टेम्पल है मदुरई तमिलनाडु। फिर बात करूँ बृहदेश्वर मंदिर बहुत बार पूछा जाता है, तंजावुर में है। श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर श्रीरंगम में है। जम्बुकेश्वर मंदिर है ये तिरुवनवाई कवल में है। कांची कैलासंतर मंदिर है कांचीपुरम में। रामनाथ स्वामी मंदिर रामेश्वरम में है। कपालेश्वर टेम्पल चेन्नई में है। और फिर मैं बात करूँ यहाँ पर रॉक टेम्पल, जो मोनोलिथिक रॉक टेम्पल्स है वो महाबलीपुरम वाले मंदिर है, वो भी आपके तमिलनाडु। श्रीपुरम स्वर्ण मंदिर वेलोर तमिलनाडु, ये प्रमुख मंदिर हो जाएंगे। तो ऑप्शन में क्या था जो तमिलनाडु में नहीं था। धोलावीरा किस राज्य में है? तो गुजरात में है। एक प्रसिद्ध पुरातात्विक स्थल है जो गुजरात के भचाऊ तालुका में खादिर बेट में एक स्थित पुरातात्विक स्थल है गुजरात में धोलावीरा। नेक्स्ट सवाल देखिए, 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को गोल्डन जुबली जो स्वर्ण उत्सव मनाया गया है भारत की स्वतंत्रता का 50 वर्ष पूर्ण होने पर 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को, उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के राष्ट्रपति थे के आर नारायण थे और वो 10वें भारत के राष्ट्रपति थे, उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2002 तक रहे थे। तो ये तो हो गए आपके फर्स्ट शिफ्ट के 25 में से जो 14 क्वेश्चंस मिले हैं। इसके अतिरिक्त जो भी सवाल हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है आप कमेंट में ज़रूर बताना। अब देख लेते हैं सेकंड सेट में जो 25 में से 21 सवाल यहाँ पर मिले हैं। स्पेशल thank जिन्होंने सवाल व्हाट्सएप किए हैं, ब्रजपाल, शिवम, आशीष जोशी, इन्होंने भी बहुत से सवाल भेजे हैं और प्रवीण कुमार ने भी। और इस शिफ्ट का जो सेकंड का पहला सवाल है, 2021 एशियन यूथ गेम्स कहाँ पर आयोजित हुए हैं? तो यहाँ पर थोड़ा डाउट है, यूथ गेम्स का पूछा था या फिर साउथ एशियन गेम्स है आयोजित कहाँ पर होंगे नवंबर 2021 में जो होने वाले हैं। 2021 एशियन यूथ गेम्स की बात करूँ तो ये चाइना में होंगे, सांताउ चाइना में आयोजित होने वाले हैं नवंबर दो हज़ार बीस, इक्कीस में, शायद 10 नवंबर 2021 को होंगे एशियन यूथ गेम्स हैं चाइना में। मैं बात करूँ 2021 में जो साउथ एशियन गेम्स आयोजित होने वाले हैं वो लाहौर पाकिस्तान में होंगे। अब देखिए साउथ एशियन गेम्स में 2019 में इससे पहले जो हुए हैं वो कहाँ पर हुए हैं? पोखरा काठमांडू नेपाल, नेपाल में हुए हैं, जहाँ पर 2019 साउथ एशियन गेम्स में भारत की रैंक पहली रही थी, एक सौ तिहत्तर गोल्ड, 93 सिल्वर और 45 ब्रॉन्ज मेडल के साथ में। तो ये तो हो गए साउथ एशियन। और साउथ एशियन यूथ गेम्स की बात करें तो चाइना में होंगे। और मैं बात करूं एशियन गेम्स की, 2022 में जो होने वाले एशियन गेम्स है वो हांगझाऊ चाइना में होंगे। तो एशियन गेम्स भी चाइना में, इससे पहले यूथ वाले भी चाइना में, और 2018 वाले जो एशियन गेम्स हुए थे वो इंडोनेशिया में हुए थे। हम्पी किस नदी के किनारे है? हम्पी एक तो आपके पचास रुपये के नए नोट पे मिलेगा जो कर्नाटक में है, और ये नदी की बात करूँ तो तुंगभद्रा नदी के किनारे में स्थित है हम्पी। जनवरी में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन थे? तो जनवरी में भाजपा के अभी जो करंट राष्ट्रीय अध्यक्ष है वो जेपी नड्डा हैं, जगत प्रकाश नड्डा हैं। 20 जनवरी 2020 से कंटिन्यू है। इससे पहले थे अमित शाह 2014 से लेकर 20 जनवरी 2020 तक।
नेक्स्ट बात करूं तो पुदुचेरी के आपको वर्तमान उपराज्यपाल पूछा है तो किरण बेदी हैं पुदुचेरी की वर्तमान उपराज्यपाल। और चीफ मिनिस्टर पुदुचेरी की कौन है? We Narayan Swamy. Next question, भारतीय थल सीमा सीमा की लंबाई पूछी है तो थल सीमा लैंड बॉर्डर है जिसकी कुल लेंथ है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। और मैं बात करूं ये सात देशों से टच करती है भारत की लैंड बॉर्डर। और भारत की जो समुद्री मैरीटाइम जो बाउंड्री है वो कितनी है तो सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः है समुद्री बाउंड्री। और थल जो सीमा है वो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसके कार्यकाल में पारित किया गया था? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है जो 14 मार्च 1878 को पारित हुआ था। ये लॉर्ड लिटन जो भारत के उस समय वायसराय थे तो उनके कार्यकाल में हुआ था अठारह सौ अठहत्तर में। लॉर्ड लिटन जो गवर्नर थे उस समय, तो लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में। और ये वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है समाप्त निरस्त किसने किया था? लॉर्ड रिपन। लिटन ने पारित, रिपन ने समाप्त किया था, जो प्रेस की आज़ादी को सीमित कर रहा था ये एक्ट। कौन सी राजस्थान की सिटी नहीं है? ऑप्शन पर आधारित है। दो तो ये अलवर कोटा दी गई थी जो कि राजस्थान की है। लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या कितना होता है? तो लोकसभा या फिर राज्यसभा, इनका कोरम जो कुल सदस्य संख्या है उनका एक बटा दस होता है। अब देखिए कोरम क्या होता है? गणपूर्ति का मतलब किसी सभा, संसद, कार्यकारिणी की बैठक में कोई भी कार्य करने के लिए यदि बैठक बुलानी है तो कम से कम न्यूनतम सदस्यों की संख्या का उपस्थित होना जरूरी, वो कोरम कहलाता है। तो लोकसभा में किसी भी कार्य के लिए कम से कम पचपन सदस्य, जो कि उसका दसवां हिस्सा हो जाएगा, टोटल जो भी लोकसभा सदस्य संख्या है उसका दसवां हो गया पाँच सौ पचास बट्टा दस, पचपन सदस्य उपस्थित होने चाहिए। और ये किस अनुच्छेद में लोकसभा की जो कोरम है ये अनुच्छेद सौ तीन के तहत वर्णित है। अगला सवाल देखिए, प्रतिष्ठा किस शासकों की राजधानी थी? तो किस वंश के शासकों की राजधानी थी प्रतिष्ठा? सातवाहन राजवंश के शासकों की राजधानी प्रतिष्ठा। सातवाहन, इन्हें आंध्र सातवाहन वंश भी कहा जाता है, जिनके संस्थापक सिमुक थे। अगला सवाल देखिए, आरओ वाटर प्यूरीफायर में आर का क्या मतलब है? आरओ का मतलब है रिवर्स ओस्मोसिस हो जाएगा। निम्न में से कौन भारतीय स्प्रिंटर है, कौन धावक है? दूती चंद है जो कि उड़ीसा से हैं। वह भारतीय राज्य जो समुद्री और अंतर्राष्ट्रीय दोनों सीमाओं को टच करता है, गुजरात हो जाएगा पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा। और भारत का सबसे बड़ी लंबी कोस्टल सीमा है, समुद्री सीमा है, वो कौन से राज्य शेयर करता है? सोलह सौ किलोमीटर है गुजरात की सबसे लंबी समुद्री सीमा। ये तो राज्य की हो गई। बाकी मैं बात करूं जिसमें ये अंडमान निकोबार भी सम्मिलित कर दूं तो अंडमान निकोबार है वो लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है भारत की, उन्नीस सौ किलोमीटर। गुजरात की सोलह सौ किलोमीटर है। गुजरात जो अंतर्राष्ट्रीय और समुद्री दोनों बाउंड्री टच करता है गुजरात। प्रकाश संश्लेषण में कौन सी गैस मुक्त होती है? तो मुक्त की बात करूं तो ऑक्सीजन यहाँ पर उत्पाद के रूप में मुक्त होती है और कार्बन डाइऑक्साइड, जल, सूर्य के प्रकाश के द्वारा जो प्रकाश संश्लेषण होता है पौधा अपना भोजन बनाता है उसमें ग्लूकोज और oxygen as a product. Polio किससे होता है? तो ये वायरस, पोलियो वायरस जो नाम का ही, पोलियो का नाम ही वायरस का नाम पोलियो वायरस है। ये एक पोलियो संक्रामक रोग है जो विषाणु से मुख्यतः छोटे बच्चों में होता है, एक तरीके से लकवा हो जाता है इसमें। बीजेपी में फरवरी 2020 में कौन सी पार्टी का विलय हुआ? तो फेब 2020 में बीजेपी में जो विलय हुआ, मर्ज हुआ, वो झारखंड विकास मोर्चा पार्टी है, झाविमो का विलय हुआ है। अल्पसंख्यक को शैक्षणिक संस्थान खोलने का अधिकार किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 30 में है। उसके अकॉर्डिंग जो भी अल्पसंख्यक है, चाहे धर्म पर हो या फिर भाषा पर आधारित हो, वो अपनी पसंद के शैक्षणिक संस्थान की स्थापना और प्रशासन का अधिकार रखते हैं। तो अनुच्छेद 30 में वर्णित है ये। गंगा का उद्गम किस नदी से होता है? तो भागीरथी। गंगा नदी की प्रधान शाखा क्या है? भागीरथी है, जो कुमाऊं में हिमालय के गोमुख नामक स्थान पर गंगोत्री हिमनद से निकलती है। सूत्रा पीआईसी इंडिया प्रोग्राम में ए का क्या मतलब, यानी इसकी पूरी फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, S U T R A P I C. तो इसमें ए का मतलब हो जाएगा ऑगमेंटेशन, और इसका पूरा फुल फॉर्म बात करूं तो सूत्रा की हो जाएगी scientific utilization through research augmentation prime products from indigenous cows. तो ये है स्वदेशी गायों पर शोध करने हेतु ministry of science and technology के द्वारा प्रोग्राम फेब 2020 में लॉन्च हुआ था, सूत्रा पिक प्रोग्राम स्वदेशी गायों पर शोध करने हेतु। भारत का आपको क्षेत्रफल पूछा है तो बत्तीस पॉइंट सतासी लाख वर्ग किलोमीटर है भारत का क्षेत्रफल। इजी सवाल। नील दर्पण किसकी रचना है? तो ये जो नाटक है नील दर्पण, ये दीन बंधु मित्र का नाटक है, एक बंगाली नाटक है जो कि अठारह सौ अट्ठावन उनसठ में प्ले किया गया था। गोवा का प्रसिद्ध मादक पेय पदार्थ पूछा है तो फैनी हो जाएगा। गोवा का प्रसिद्ध मादक पेय पदार्थ फैनी है, बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है एसएससी के द्वारा। काजू फैनी, ये आई थिंक आपके सीजीएल 2019 में आया था ये सवाल, जहाँ तक याद है मेरे को। गोवा का प्रसिद्ध मादक पेय पदार्थ फैनी हो जाएगा, केशु फैनी। अब दोस्तों अपन देख लेते हैं थर्ड शिफ्ट के जो टोटल नौ सवाल मिले हैं। तो इसके अतिरिक्त देखिए थर्ड शिफ्ट में बहुत कम कैंडिडेट, दो कैंडिडेट ने सवाल सेंड किए हैं। तो आपके एग्जाम में जो अभी नेक्स्ट आने वाले शिफ्ट में जिन भी कैंडिडेट के एग्जाम है, आपने सवाल व्हाट्सएप जरूर कीजिए, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, क्योंकि काफ़ी कम सवाल भेजते हैं तो वीडियो थोड़ा डिले हो जाता है। तो स्पेशल थैंक्स राजकुमार और अरूप भाई का। तो फरवरी 2020 को किस राज्य के पर्यावरण और वन विभाग के द्वारा प्यार का पौधा अभियान शुरू किया गया? प्यार का पौधा अभियान प्लांट ऑफ लव है जो फेब 2020 में स्टार्ट हुआ था, बिहार के द्वारा शुरू किया गया एक अभियान है। यानी गिफ्ट के रूप में आपको क्या देना, पौधा देना है, और इस अभियान का उद्देश्य ही हो जाएगा पेड़ लगाने की प्रथा को बढ़ावा देना। मलेरिया उपचार के लिए किस मेडिसिन का प्रयोग किया जाता है? तो एक तो कुनैन का किया जाता है मलेरिया उपचार के लिए, यहाँ से बहुत बार सवाल आता है। एक क्लोरोक्विन का किया जाता है।
नेक्स्ट बात करूं हाइड्रोजन के आपको आइसोटॉप पूछा है, यानी समस्थानिक परमाणु क्रमांक समान रहेगा, तो हाइड्रोजन के तीन आइसोटॉप है, वन एच वन जो प्रोटियम का हो जाएगा, one H two deuterium, one H three है, परमाणु भार अलग अलग है वो ट्राइटियम का है। अनुच्छेद 50 किससे संबंधित है? आर्टिकल 50 है कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण। अगला सवाल देखिए, इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 के वक्त कौन गवर्नर जनरल थे? तो 1909 में कौन थे? मिंटो थे, 1905 से 10 तक वो थे और ये कहलाता है इंडियन काउंसिल एक्ट को मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। मैं बात करूं जो लॉर्ड चेम्सफोर्ड आपकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 वाला जो अधिनियम है उस समय कौन थे गवर्नर? तो वो लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे 1916 से लेकर 21 तक। किस ग्रह के कोई चंद्रमा नहीं है? तो दो ग्रह हैं जिनके कोई भी मून नहीं है, एक तो आपकी मरकरी बुध हो जाएगा, एक वीनस शुक्र ग्रह। इंडिया डिवाइडेंड पुस्तक के लेखक हैं राजेंद्र प्रसाद। इंडिया डिवाइडेंड जो पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखित है? राजेंद्र प्रसाद। अब देखिए दो सवाल हैं इसमें डाउट एक स्टूडेंट ने भेजे हैं, बाद में ऑफलाइन हो गए थे, तो कौन से शिफ्ट के, I think third shift के अभी भेजे थे लास्ट में, तो पुष्पेंद्र कुमार ने ये दो सवाल भेजे, उनको thanks. राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कटक में है। और किन राज्य की सीमा बिहार राज्य से टच नहीं करती है? तो बिहार से तीन राज्यों की बाउंड्री शेयर होती है, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, झारखंड और एक देश नेपाल के साथ में। तो आज आपके जो फेज 8 का एग्जाम हुआ है, मैट्रिकुलेशन लेवल का एग्जाम था, फर्स्ट सेकंड थर्ड शिफ्ट में पूछे गए मैंने सारे मेमोरी बेस्ड सवाल बता दिए हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए, आपका एग्जाम का भी वो भी बता दीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।